किसंग याददाश कमजोर होती जा रही है, इन सब माम लोग कभी के बार भूल जाते हैं, रिकॉर्डिंग वैसे तो मुझे याद रहता है कि आन करना है क्योंकि जो बच्ची क्लास एटिल नहीं करती वो तो इसी के महरोसे हैं, अब यह भी नहीं रहेगा तो वो देखेंगे कि स्क्रीन अलड़ी शेयर्ड है, दो मिनट एक या दो मिनट और मैं वेट कर लेती हूं, उसके बाद तो मैं स्टार्ट करी दूंगे सो बच्चों तब तक के लिए आप लोग मुझे यह बता दीजे, कि हमारा लॉगरिदम का दो क्लास तो हो चुका है, यह थर्ड क्लास है, राइट सो दो क्लास में आपने जो क्वेशिन किये, उन क्वेशिन का लेवल आपको कैसा लगा, इजी लगा, मीडियम लगा या फिर हार्ड लगा बोलिए, बोलना ज़रूरी है, माई कनम्यूट करके बोलिए जरा सो रहे हों आप लोग या जगे हों मीटिंग में, सारे स्टोरी तो बता दीजिए, आपको लेवल कैसा लगा, मेरा जानना ज़रूरी है कि मीडियम लगा रहा है, कोईश्ञ कैसा लगा रहा है, ऐसा लग रहा है? मीडियम, मतलब समझने में बहुत हार्ड या कटीम तो किसी को नहीं लगा रहा है ना? नर्माल Thank you Divya बाकी लोग नहीं बोल ले चलो ठीक है नौर्ट इंट्रेस्टेड ठीक है चली कोई बात नहीं नौर्मल लग रहा है तब तो ठीक है क्योंकि advanced level का question मैंने last class भी एक करवाया था मैं जान मुझके जे ये advanced का question ले रही हूँ उसी को समझ लेते हैं easy तरीके से तो अपने को आदत हो जाएगी कि advanced level का question इतना easy है तो means level का कितना easy होगा ओके फाइन तो time को waste नहीं करते हैं और already 4 मिनिट बीच चुका है class मैं start कर देती हूँ आपका जितने भी बच्चे आएं हैं उसे देखते देखते दिन बीच रहे हैं एक हफ्ता बीच लिया आप लोगों के संच and lecture number हमारा logarithm का तो 3 है बाकी तो मुझे पता नहीं कितना है शायद 6 या 7 होगा आज मैं chapter के recording लेक्चर number अपसे डाल दिया करूँगी वह जादा better है logarithm and exponential chapter का नाम आज का अगर हम class objective देखें अपना तो last class के class objective से बस एक ही difference है कि आज हम एक new पढ़ेंगे topic वो है modulus function कुछ नहीं है यह जैसा हम logarithm का पढ़ते आ रहे है inequalities वैसे modulus का क्या होता है वो भी मुझे आपको बताना जरूरी है और यह आपको 12th class के function chapter में भी काफी काम करेगा इसका जो concept है यहाँ पर तो कुछ हम यहाँ पर basic में पढ़ लेंगे बाकि आप 12th में पढ़ लोगे उससे related कुछ inequality solve कर लेंगे तक कि एक idea मिल जाए हमें logarithm and exponents का जो बच्चा हुआ question मुझे आपको करवाना है तो वो दो तिन करवा दूंगी important वाले और previous where question भी मैंने कुछ लिये है वो भी देख लेंगे तो मिला कर आज यह पूरा class objective मैंने बनाया है जिसको हम लोग achieve करेंगे सबसे पहले शुरुआत करते हैं modulus function से so modulus function का देखे मुझे एक line का यह बहुत अच्छा है आपके लिए explanation मिला तो मैंने यहाँ पर लिख दिया the modulus absolute value of a number may be thought of as its distance from zero यह बोल क्या रहा है basically यह मेरा क्या है main जो है zero ठीक है zero मेरा important part है यहाँ पर और absolute sorry modulus absolute value of a number absolute मतलब exact value जो particular value हमें चाहिए उसको हम कैसे बोल सकते हैं हम उसको may be thought thought मतलब क्या सोचना हम उसको सोच सकते हैं कि वो हमारे zero से distance पे है तो यहाँ पर मेरे zero से distance पे क्या है बच्चों इस तरफ अगर मैं देखूं तो one two और इस तरफ अगर मैं देखू गिनना है लेकिन हम कब तक गिन पाएंगे एक limit है ना अपने गिनने की भी वो तो infinity तक जाएगा तो ठीक है उसको जाने दो infinity तक यहाँ भी जाएगा minus infinity तक यहाँ भी जाएगा तो हम modulus में function को लिखते हैं अगर तो कैसे लिखेंगे आप लोग समझ गए example मैंने दिये 2 and minus 2 का यहाँ पर minus 2 है और यहाँ पर 2 है अब modulus अगर मैं लिखती हूँ तो मैं क्या लिखूंगी mod में minus 2 लिखूंगी ठीक है which is equals to यह मेरी कितने distance पर है 2 एक number, दो number दूसरे number पर आता है मेरा minus 2 तो मैं इसको क्या लिख दूँगी जो है 2 लिख दूँगी भी न सोचे हो गया मेरा काम अब यह वाले को अगर मैं देखू यह वाला तो उसको मैं modulus mod के अंदर अगर लिखूंगी यह दो डंडी जो हम लोग ऐसे खीषते हैं इसको mod बोलता mod के अंदर अगर मैं इसको लिखूंगी तो आप लोग बोलोगी यह भी 2 1 और 2 तो यह भी 2 तो हमें क्या एक यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि mod के अंदर minus वाला था वो भी 2 आ रहा है और जो plus वाला था वो भी 2 आ रहा है दोनों का answer से हमा रहा है आगे जाके minus plus का और हम देखेंगे मैं आपको यहाँ पे इतना बता देती हूँ कि हम लोग बच्पन से ही यह पढ़ते आए हैं कि हमारा minus of minus क्या हो जाता है भाई minus of minus plus हो जाता है तो यह तो खेलते हैं हम लोग ना अपस में minus minus plus ऐसे करते हैं वो खेल यहाँ पे बहुत काम आएगा अपने को ठीक है and plus में अगर है mod के अंदर plus में है तो वो वैसे भी आपका plus में जाएगा ठीक है और अगर mod के अंदर minus में है तो वो तब भी वो आपका positive होगा कैसे होगा कि आप ऐसा सोच लो कि मेरे पास already एक minus है ठीक है और उसके सामने भी मैं एक minus लगा रहा हूँ तो भी मेरा minus of minus positive ही होगा ऐसे सोच करको चलना है और वो automatically positive होगा भी ये चीज़े हमने यहाँ पे थोड़ी से समझ ली और बस two की जगा कोई भी example ले लोगे suppose four ले लोगे तो यहाँ पे four आ जाएगा four कितने number पे है one, two, three, four four पे है गिनके हम लिख देंगे बस एक example से हम समझ चुके है अभी आगे बढ़ते हैं थोड़ा अच्छा ये एक property बोल सकते हो आप ठीक है as a property इसको ले लो या फिर as a rule ले लो mod of x is equals to क्या लिखा है मैंने x मतलब बात वही हुई एक positive है एक negative है x मेरा greater than equal to 0 और x अगर 0 से less होगा तो वो मेरा क्या होगा जो है negative होगा ठीक है यहाँ पर आप जब class 12 में जाओगे function पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको domain and range भी पूछेगा domain range के बाद आप graph बनाओगे वहाँ पर graph में different values भी आपकी आएंगे यहाँ पर basically हमको समझना क्या है जो मैंने आपको बताया था कि mod के अंदर अगर minus x में है तो भी वो मेरा minus of minus x हो जाएगा और अगर mod के अंदर plus x में है तो वो मेरा anyways plus x ही होने वाला है फाइन चीक है तो हमने मू से तो समझ लिया मतलब हमने theoretically तो समझ लिया अब हम practically जो है solve करके देख लेते हैं क्या हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने एक लिया है आपके लिए question as a example x plus 7 equals to 3 तो इसको मैं कैसे solve करूंगे इसको solve करने के लिए x क्या है अभी मेरे पास x मेरे पास यहाँ पर x plus 7 है और 3 है सो मैं क्या करूंगी बच्चो x plus 7 ठीक है equals to 3 कभी भी question को एक बार जरूर लिखा जाता है खुद से यह आदत बनानी चाहिए सो मुझे पता है क्या एक plus की value एक minus की value तो अगर मैं आपके लिए यही पर लिख देते हूं x plus 7 is equals to 3 and x plus 7 is equals to minus 3 यह दो values मेरे आ सकते हैं plus में भी आ जाएगा और minus में भी आ जाएगा ठीक है दोनों को ले करके मुझे चलना है जब मैं यह plus वाले को solve करूँगी तो मेरे को कितना मिल जाएगा भाई यहाँ पर x is equals to minus 4 7 इदर जाएगा तो minus 4 हो जाएगा यहाँ पर भाई मुझे कितना मिल जाएगा बच्चो x is equals to minus 10 ठीक है तो यह मेरे यहाँ पर मुझे दो values मिल जाएगे जैसे हम लोग critical point निकालते से ठीक उसी तरीके से minus 4 को अगर यहाँ रखोगे तो minus 4 plus 3 भी 7 हो जाएगा आपका minus 10 को अगर रखोगे तो minus 10 plus 7 कितना हो जाएगा आपका minus 3 हो जाएगा तो basically जो मैंने यहाँ पर एक minus 3 लिया था और एक यहाँ पर plus 3 लिया था तो वो मेरा क्या हो रहा है conclusion में right आ रहा है अगर मैं cross check करूँ तो तो यह समझ रहे है जो भी अगर और कोई question आएगा आपके सामने तो 2 case ले ले लेना अब मैं लिख देती हूँ यह आपका case 1 हो जाएगा और यह case 2 हो जाएगा यह एक तरह का example मैंने ले लिया अब कुछ भी आएगा तो आप अराम से वहाँ पर लिख दोगे यह एक और example यह एक और example ले सकते हैं double mod है अगर mod तो हमने देखा mod भी mod के अंदर है तो क्या करेंगे उस case में भी देख लेते हैं कर सकते हैं so कभी भी क्या सीखा है आपने question को भले दिया हो मगर अपने हातों से जरूर लिखना minus देखा अपने हातों से लिखने में गल्ती कर दीना ना लिख तो x plus 1 mod minus 4 and again 1 mod which is equals to आपका 5 हो जाएगा तो यहाँ पे भी अगर मैं 2 case लूँ जैसे मैंने उपर लिया था तो case 1 मेरा क्या हो जाएगा जो हो यह होगा मेरा x plus 1 minus 4 is equals to 5 देखिए mute कर लिजे वरना मेरी बस दुझे ही यहाँ पे सुनाई दे रहे है प्लीज म्यूट कर लिजे जिन्होंने unmute किया है क्योंकि आपका phone का speaker on है तो यहाँ पे बार बार वो सुनाई दे रहा है but but देखो यहाँ पे मैं क्या क्या बोलूँगी एक मेरे पास एक mode already है दो mode था तो जब मैं equation लिखती हूँ तो मैंने mode को हटाया मगर फिर भी मेरे पास यहाँ पे एक mode तो बची गया है तो उसको मैंने ऐसे ही लिख देना है जब मैं case 2 लोँगे आपका तो case 2 में क्या करूँगी दे again वहाँ पे मेरे पास एक mode बचेगा x plus 1 minus 4 is equals to minus 5 plus 5 minus 5 फिर इसको जब मैं solve करूँगी तो क्या होगा मेरे पास x plus 1 mod में रहेगा equals to 4 को उधर लेकर जाओंगे तो 5 plus 4 मेरा होता है 9 यहाँ पे भी mode में मैं x plus 1 को रखूँगी 4 को उधर लेकर जाओंगे तो मेरा कितना हो जाएगा minus 5 minus 4 कितना होगा मेरा sorry minus 5 plus 4 minus 1 हो जाएगा तो minus आ रहा है न यह mod के अंदर तो है नहीं कि मैं उसको हटा करके जो है plus बना दूँ वो तो उसकी value मुझे मिलिये solve करके तो जब minus आ रहा है तो minus allowed नहीं है तो यह वाला मेरा क्या हो जाएगा not possible और मैं इसको यहाँ पे plus भी अभी बना नहीं सकती not possible क्यों क्यों क्योंकि not allowed है यह minus इसको देख लेते इधर तो hopefully हमें कुछ न कुछ तो answer देगा यह तो अगर मैं mod से हटा दूँ हम अब यहाँ पे भी मेरे दो cases बनेंगे रच्चो यह अगर मैंने case 1 ले लेना है फिर से यह अगर case 2 ले लेना है case 1 में मैं क्या लूँगी आपका जो है x plus 1 equals to 9 और case 2 में लूँगी मैं x plus 1 equals to minus 9 यहाँ पे मुझे x is equals to minus 10 मिलेगा यहाँ पे क्या मिलेगा x is equals to 8 मिलेगा ठीक है so यह दोनों value आपके satisfy करेंगे तो आप देख रहे हों यहाँ पर इन दोनों values को मैं जो है लूँगी इंक्लूट करूँगी यहाँ पे मुझे minus plus से अभी कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्यों? क्योंकि मैं mod से बाहर आ चुकी हूँ बच्चों इसको देखने में दिक्कत तो नहीं हो रहे है ना यह दिख रहा है ना नीचे जो लिखा है 8 और 10 येस मैं ठीक है ठीक है येस मैं जिसने बोला विश्यम है क्या वो? आवास से मुझे ऐसा लगा देख लो यहां पर वास आवास पर चाहिए हूँ अब मैं ठीक है तो देख ले ना कुछ गायब हो यह अब ना हो जाए लिखते-लिखते हो जाए तो मुझे बता दिया करो या फिर समझ ले ना ठीक है दो प्वेश्यन अभी तीसरे पर आते हैं थोड़ा हम लोग हर तरह का एक वेश्यन उठा रहे है जो है सॉल्ट करने के लिए तो यह है मेरा एक स्क्वाइर प्लस सेवन मौड अफ एक्स प्लस टैन इसको कैसे किया जाएगा अभी बेसिकली यहां पर क्या है सेवन वाला जो एक से उसी पर मौड है बाकी पर तो मौड है नहीं तो मैं आपको इसको समझाने के लिए एक बहुती सरल तरीका अपनाते हैं असान सा बीच में मैं क्या लिख देती हूँ जो है जीरो नंबर लाइन मैंने बनाया है तो नंबर लाइन में इधर अपना पॉजिटिव का वैल्यू इधर नेगिटिव का वैल्यू दो तरह के वैल्यू हम लेते हैं और मौड से भी जब बाहर निकाल रहे हैं तो हम दो यह तरह के वैल्यू लेके चल रहे हैं एक हमारा positive, एक negative. So, यह number line is accurate for this question. उसके बाद मैं क्या लिखूंगी यहाँ पे? x square minus 7x plus 10 is equals to 0. ठीक है? अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने plus 7x के जगा पे minus 7x लिखा. क्योंकि mod तो x 7 के पास है, 10 के पास नहीं है. तो 10 का sign नहीं change होगा. जिसके पास mod है, उसी का sign change होगा. equal to 0. मुझे equal to 0 थोड़ा अच्छे से लिखने की ज़रा था. छोटू सा लिख दो. चलो चलेगा. अब इदर plus वाली value अगर मेरे को लिखनी है, तो मैं क्या लिखूंगी? x square plus 7x plus 10 is equals to 0. यह आसानी से 2 equation हमको मिल गया. यह तो बहुत आसान हो गया हमारे लिए. square से डिनने वाली बात नहीं है. factorize कर देंगे. आगे जा करके हम. इदर मैं फिरो dotted line बना देती होता है. अच्छा लगेगा इतने में. अलग अलग सा. factorize अगर मैं करूंगी तो 7 और 10. 7 और 10 को मैं क्या ले लूँगी? 5, 2's are 10 होता है. और 5, 2, 7 भी इदर आ जाएगा मेरे पास. तो एक मुझे मिलेगा क्या? x minus 2. और एक मुझे मिलेगा क्या? x minus 5. इदर भी सेम मिल जाएगा मेरे को. sign में change होगा x plus 2. और यहाँ पे होगा x plus 5. चीक है? दो values मिल गए भी critical point जो मैं निकालती हूँ. हमेशे क्या निकालूंगी? x is equals to 2 हो जाएगा. comma x is equals to 5 हो जाएगा मेरे. तो दो values मेरे यहाँ पे मुझे मिल गए है. ठीक है? और यहाँ पे मेरे को क्या मिल जाएगा? उसी करीके x is equals to minus 2. और एक क्या मिलेगा भाई? एक और मिलेगा मेरे को x is equals to minus 5. दो values. दो और दो 4. 4 value मिल गए लेकिन 4 हो किसी काम के नहीं है. अब बेकार value मिले है. अब बोलो बेकार क्यों? क्योंकि अपने को क्या मालूम है? यह positive हो जाएगा और यह negative हो जाएगा. ठीक है? यह infinitive और यह minus infinitive. कहीं न कहीं wavy curve का देखो. wavy curve जो हमने पढ़ा था, वो बहुत important था. कहीं न कहीं उसका concept हर जगा पर use हो रहा है आपका. तो अब यह बेकार क्यों बोला मैंने? क्योंकि यह दोनों values मेरे बच्चों जो है reject हो जाएगे. ठीक है? reject, take them. अब reject क्यों होंगे? साब साब दिख रहा है ना, अपने को positive values चाहिए. हमें positive value चाहिए, मगर answer हमें negative दे रहा है. और mod तो है नहीं, इधर की mod से निकाला? और आपके सामने positive value पेश हो जाएगी. तो मैं negative value को नहीं ले सकती. answer ने मुझे negative value दिया है, मैं उसको कुछ नहीं कर सकती, मगर मुझे चाहिए positive. तो इसलिए मैंने इन दोनों values को लेने से reject कर दिया. अभी ये दोनों भी उसी तरह मुझे क्या दे रहे हैं, बच्चो? positive value दे रहे हैं. तो मैं इनको भी नहीं लोंगी. By chance, अगर इन में से कोई एक भी मुझे negative दे देता है, तो मैं ले लोंगी उसको, मतलब वो मेरा answer होगा, x is equal to. नहीं दे रहा है, तो नहीं लोंगी. कोई और question अगर ऐसा आएगा आपके पास, ठीक है? तो आप क्या करोगे? अगर सोचो, यहाँ पर 10 के पास भी mod होता, तो आप 10 का sign भी change करते, वहाँ से भी आपको value मिलती. अगर कोई एक भी आपको मिल जाता है, तो एक को रख लेना, x is equal to, वो जो भी value होगा. यहाँ पर भी कोई एक मिलेगा, तो उसको भी रख लेना, x is equal to, दो value मिल जाएंगी, अपने को, कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है, I hope यह समझ गए, आप लोग आगे बढ़ते हैं वर नहीं की मेट पे रहेंगे. अच्छा, यह भी एक question आगे हमारे पास, ठीक है? x square minus x, minus x equals to x plus 2. So, x square minus x minus 6 equals to x plus 2. यह mod के अंदर जो है, कहीं न कहीं, factorize जैसा लग रहा है, मुझे तो. ठीक है, तो अगर यह factorize करने जैसा लग रहा है, तो इसको मैं थोड़ा करके, अगर देखू, side में, कितना हो जाएगा मेरा यह? x square minus x minus 6, ठीक है? तो, अब देख लो, square London में लिख दिया है, मैंने, और x को India में लिख दिया है. इसा लग रहा है, अच्छे से थोड़ा लिखते हो, x square minus x minus 6, अभी factorize करेंगे तो, दो value ढूंडो, जिसको product करके 6 आजाए, और minus करोगे, तो बना जाएगा, 3 और 2, तो बना जाएगा, x minus 3, x plus 2, बात तो एक ही है न, बच्छे, आप भी बोलोगे, मैं आप भी क्या बोलने है, आपने सही बोलाए, ठीक है, 2, 3 या 3, 2, जो भी बोलाए, number line पर अगर मैंने represent इसको करना है, तो मैं कैसे करूंगी, एक मेरा होगा minus 2, 8 मेरा क्या हो जाएगा, plus 3, तो ये मेरा हो जाएगा plus, ये minus और ये plus, जो मैं वेवी कर्व में पढ़ती है, यह दोनों का degree की I1 है, degree बोलो चाहिए, power बोलो 1 है, तो plus, minus, plus डाल दिया, अपने को कोई परक नहीं पड़ेगा, अब ही, जैसे हम दो पिछले question में किया था, उसी trick को लेकर चलते है, वो trick थोड़े जादा अच्छा है, हर question के लिए, so, इसको मैंने एक number line represent कर दिया, यहाँ पर मुझे 0 नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, 2 और 3, 2 बोले तो minus 2 चाहिए मुझे, चिक्या, so, minus 2, और क्या चाहिए भाई, चरी चाहिए, ठीक्या, अब मैं क्या करूंगी, plus, minus 2 के इधर भी plus है, और 3 के उधर भी plus है, तो 3 के इधर मतलब, इस तरफ वाले values अगर मैं लोगी, just a second है, यहाँ पर एक line बना देते हूं, हमें जादा अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा मतलब क्या है, कि अलग-अलग दिखेगा हमें, खिचडी नहीं पकतेगा उसे में, इधर में अगर मैं equation लेती हूं, तो मैंने लिखना है, x square minus x minus 6 is equals to x plus 2, ठीक है, x plus 2 ही लोगी न, x plus 2 है तो, 3 तो अभी नहीं लोगी, मैं इधर में कहीं पर भी, इसको अगर मैं solve करूंगी, तो क्या करूंगी, x square minus 2x minus 8 is equals to 0, अब इसको factorize करूंगी, तो क्या हो जाएगा, मेरा 4, 2 जा 8 हो जाएगा, तो मेरा हो जाएगा x minus 4, और एक क्या हो जाएगा, x plus 2, minus into minus तो plus हो जाएगा, तो मेरे को एक minus और plus लेना पड़ेगा, तभी 8 का sign भी minus में आएगा, दो values मेरे को यहांसे क्या मिल रही है बच्चो, x is equals to 4 मिल गया एक, और दूसरा मिल गया है, x is equals to minus 2, चिक्या, यह मुझे मिल रहा है यहांपे, चलब दो value मिल गया, अब बिना समय बर्बाद के इधर का देखते हैं, हम लोग minus 2 के इधर वाला भी plus था, तो इसको भी ले लेते हैं, x square minus x minus 6 is equals to x plus 2, इसको भी solve करेंगे अगर तो कितना होगा हमारा, x minus 4 और x plus 2, तो यह भी मेरे को कितना मिल गया, यह भी मिल गया, 4, ठीक है, और क्या मिल गया जो है, और x is equals to minus 2 मिला, अच्छा, अभी दोनों value को select करना है की नहीं करना है, मैं यह decide करूँगे, तो देखो, इसको अलग तज़र से थड़ा करती हूँ न, सही रहा है, minus 2 में select करूँगी क्या, किसी भी हाल में इसको select करूँगी, मैं minus 2 को नहीं करूँगी, नहीं चाहिए मुझे minus, यह plus वाला region है न, infinity वाला, और यह आपका minus infinity वाला, तो यह मेरा हो जाएगा reject, मेरा बच्चे गा क्या, 4 इसको मैंने लेना है, इधर में 4 को मैं लूँगी क्या no, 4 मेरा हो जाएगा reject, क्योंकि यह plus 4 है, मुझे नहीं चाहिए, मुझे minus वाली चाहिए, तो यह वाला मेरा सहु रहेगा, यह दोनों हो गया, बीच में यह जो आपको दिख रहा है, तो इस वाले waterfall वाले region को क्या करना है, तो waterfall वाले region को मैं अलग color से कर रहती है, तो देखो, mod में था, ठीक है, हमने plus वाला देखा, अब mod के अंदर जो है, उसी को minus करके भी देख लेते हैं हम लोग, ठीक है, उसको minus करके अगर हम लोग देखेंगे, इसको तो हमने mod से निकाला, तो plus करके ले लिया, factorize करके, अब उसी को मैं minus करके अगर ले लूँ, minus, x square minus x minus 6, is equals to, यह हो जाएगा मेरा x plus 2, तो यह कैसा होगा भाई, minus x square plus x plus 6 is equals to x plus 2, तो यह मेरा हो जाएगा, x square minus 4 is equals to 0, ठीक है, x, x को cancel ही हो जाएगे, तो x square minus 4 मतलब, मेरे को क्या मिलेगा यहां से, x is equals to 2, एक यह मिल जाएगा, और और यह क्या मिल जाएगा, x is equals to minus 2 मिल जाएगा, तो यहां पर, मैं x is equals to 2 को तो लूँगी न, लूँगी, minus 2 to 3 के बीच की value आती है 2, तो 2 तो मेरा positive में आही जाएगा, तो मैंने 2 को ले लेना है, चीक है, इसको मैं tick mark कर देती हूँ, अब बच्चा मेरा minus 2, तो क्या मैं minus 2 को लूँगी, सवाल ये उड़ता है, हाँ मैं minus 2 को लूँगी, क्यों लूँगी, पहली चीज तो minus 2 और 3 के बीच की value है, minus 2 से ही शुरुआत हो रहे हैं, दूसरी चीज यहां पर मैंने x is equals to minus 2 ले लिया है, तो वो ही चीज मेरे पास repeat होके आ रही है, कुछ नया तो आ नहीं रहा है, already minus 2 मैं ले चुकी हूँ, तो यहां पर भी एक minus 2 मैं ले लूँगी, तो कुछ नहीं बिग रहेगा, उसके जग़ते पर कोई और number तो है नहीं कि मुझे सोचना है, तो यह भी ले लोगे, बस repeat नहीं करना है अपने को, एक ही बारा आएगा, तो मेरे answer में क्या आ जाएगा यहां पर, overall कितने values मिल गए हैं मुझे, कितना मिला है भाई, 4, minus 2, और कुछ मिला है, 2 भी मिला है ना, तो मैं क्या लिखूंगी, minus 2, 2, 4, ठीक, तो यह question भी सभी को clear हो गया है, अभी हम लोग जड़ा आगे बढ़ जाते हैं, आगे नहीं बढ़ेंगी लोग, गाड़ी complete चले ही नहीं ना, अभी देखते हैं, यह थोड़ा सा heart के question यह दरा है ना, क्योंकि यहां पर आपका inequality का sign आ गया है, तो मुझे आपको यह आपके थोड़ा सा theory बताना है, ज़्यादा नेक, दो line का theory आपका समझ लो, आप, ऐसे हैं, एक number line मैंने represent किया, एक और number line साथ मैं represent कर लेते हूं, ठीक है, इस number line में क्या है, बीच में आपका origin में क्या आता है, 0, इधर भी आपका origin में आएगा 0, इधर मैंने ले लेना है plus a वाली values, और इधर मैंने ले लेना है minus a वाली value, ठीक है, और यह जो minus a वाली value है, यह इधर को एक arrow में बना देती हूं, और plus a वाली जो value है, उसको मैं इधर को बना देती हूं, जब मैंने LC वाली arrow बना दिये तो मैं यहां पर क्या लिख सकती हूँ जो है mod तो मेरा रहेगा ही mod के अंदर ही मेरा क्या आ जाएगा बच्चों fx आ जाएगा ठीक है mod के अंदर fx है less than a वो मेरा अगर less than a है आप question भी देख रहे हैं उसी से मिलता जुलता है is greater than minus a and यहां पर क्या हो जाएगा मेरा fx is less than a तो अगर मैं less than a बोलूँगी मतलब मेरा positive से इधर के value less than हो गया ना तो यह तो negative region में भी fall हो जाएगा मेरा इसके तो कोई limit ही नहीं है arrow की वो तो मैंने वहां पर रोग दिया diagram में तो यह मेरा a से कम a की जगा पर infinity तक कोई भी values आ जाएंगे आपके यह मेरा minus a से बड़ा तो minus a से बड़ा बोले तो अख्या इधर जाएगा positive के तरफ पूरा चला जाएगा यह समझ गए होंगे सारे बच्चे इस figure को दूसरे figure को yes man मुझे ऐसा रहागा आपके कुछ बोलने वाले हो तो मैं डर के मारी चुप हो जाते हूं अच्छा क्या सुना ही नहीं देगा तो ठीक है यहाँ पे भी again मैंने minus A ले लिया यहाँ पे भी plus A ले लिया अभी इधर भी अगर मैं arrow बनाओं तो यह arrow मैं अगर यहाँ तक बना देती हूं और यह वाला arrow मैं यहाँ तक बना देती हूं ठीक है दोनों इधर इधर जा रहे हैं तो इसका मैं क्या लिखूंगी, यहाँ पर भी mod में ही आपका fx होगा, जो है, यह हो जाएगा greater than a, तो कैसे fall करेगा, fx is less than minus a, और यहाँ पर कैसे fall करेगा, fx आपका क्या हो जाएगा, जो है greater than a, ठीक है, यही दो, एक, आप theorem, property, rule, कुछ भी बोल दो, law, 4-5 नाम हैं आपके पस, कुछ भी दे दो इसको, मगर यह condition है, जो कि अपने को याद रखने की ज़यरत है, number one, number two, अच्छा, हम लोग wavy curve method जब पढ़ते थे, तो बच्चों उसमें एक union और, एक intersection आथा था, तो जब मैं इसकी बात करूँ, आपकी minus a और plus की, तो आप क्या दे अगर से आ रहा है, तो दोनों आपस में टत्राएंगे कहीं तो, टत्रा सकते हैं दोनों, तो अगर दोनों कहीं पर टत्राएंगे, तो वहाँ पर हमें क्या मिलेगा जो है, कुछ तो common मिलेगा ना, अगर कुछ भी हमको common मिल गया, दोनों के टत्राने से, तो वहाँ पर मेरा क्या बनेगा union बनेगा कि intersection बनेगा वा जी वा जी वा जी वा union बोल रहा है तो किधर से union आया? intersection होगा ना? तभी तो मैंने आप लोगों से पूछा मतलब की intersection देख उसको बहुत ही खुबसूरती से मैंने लिखा है कि intersection होगा और इसलिए मैं बस उसका symbol मना करके छोड़ दे रही हुए आप लोगों को याद रहेगा और ये जो मेरे इधर भाग रहे हैं तो यहाँ पे तो मैं किसी को पकड़ के जबड़ गस्ती का तो common लोग यह नहीं तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा union हो जाएगा union में सारे आ जाते हैं मेरे छेक है तो यह तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया आप इससे related जो question अगर उसको भी ध्यान दे देते हैं क्या कह रहा है यह 4-3x यह mod में है less than equal to 1 upon 2 छीक है इसको हम कैसे करेंगे देखो तरीका तो अपना वह होगा case 1 case 2 लेने का लेकिन यहाँ पे हमें एक extra में inequality का यह जो sign मिल गया है उसको लेकर के करते हैं चलो अगर उसको लेकर के हम solve करेंगे तो मैं यहाँ पे case 1 ले लेती हूँ दूसरा question है next slide पे चलो case 1 लेकर करते है चलो 4-3x चीक है greater than equal to minus 1 upon 2 sign तूरंत मेरा change हो गया है चीक है minus 1 upon 2 मैंने ले लिया so 4 plus 1 upon 2 greater than equal to 3x इसको मैं solve करने जाऊँ अगर तो कितना हो जाएगा 4 to the 8 plus 1 9 upon 2 greater than equal to मेरा हो जाएगा 3x so 3 3 is a 9 होता है 3 upon 2 so x is less than or equal to मेरा क्या हो जाएगा 3 upon 3 हाँ यह तो case 1 आ गया अब case 2 मैं किधर करूँ इसरी कर दे कि तब ही तो compare कर पाएगा so अगर मैंने case 2 ले लेना है so यहाँ पे मैंने क्या लेना है 4 minus 3x is less than equal to 1 upon 2 so again वही procedure follow होगा 4 minus 1 upon 2 less than equal to मेरा 3x हो जाएगा 4 minus 1 upon 2 हो जाएगा 7 upon 2 less than equal to 3x so यह x मेरा क्या हो जाएगा greater than equal to 7 upon x ठीक है तो यह मेरे 2 values मिल गए हैं मुझे अभी इसका असली वाला जो हमें answer शाएगे वो देख लेते हैं जोरा अगर मैं number line यहाँ पे float करूँ तो वहाँ पे मैं 3 upon 2 और 7 upon 6 की values लोगे ठीक है so यह मेरा हो जाएगा 7 upon 6 और यह मेरा हो जाएगा 3 upon 2 किसी भी बच्चे को कभी भी अगर doubt आए कि 3 upon 2 और 7 upon 6 में कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है तो क्या कर लो ना उसको point में convert करके देख लो कि point में कितना आ रहा है तो point में जो बड़ा होगा उसको लिख देना और जो छोटा होगा उसको लिख देना समझ में आ जाया आपको इन दोनों के बीच में अगर कुछ fall करेगा मेरा दोनों में तो मुझे क्या पता है 3 upon 2 का मेरा इधर भागेगा ठीक है और 7 upon 6 का मेरा कहा भागेगा जो है इस तरफ भागेगा साइन देख करके मैंने बताया है और यहां पर दो प्रॉपर्टी देख करके बताया है तो मेरा यह जो बीच का रीजन है यह जो मेरा बीच का रीजन है इनको मैं ले लूँगी दोनों मिल ही गया ना आखिर intersection हो ही गया तो जब intersection लोगी तो मैं answer क्या लिखूंगी अपना मेरा answer क्या होगा intersection में होगा so x belongs to मेरा होगा जो है 7 upon 6 से लेके 3 upon 2 तक था ठीक है इस question में इतना ही था 2 cases हमने देख लिए I don't think किसी को कोई doubt है है भी तो कूछ सकता है around that नहीं पूछा तो आगे बढ़ गई में तो अभी देखो आपके सामने एक और अच्छा का question आ गया है ये mod में आपका fraction में है अगेन आपका wavy curve का ही concept यहाँ पर लगेगा बहुत important है wavy curve आज तक अगर wavy curve किसी का clear नहीं हुआ है दिमाग में तो वो वापस से जाके recordings देख सकता है बट clear रहेगा तो सही है तो यहाँ पर मैं directly case से शुरू कर देती हूँ अगर हम case 1 ले करके देखते हैं बच्छो तो क्या मिलेगा मेरे को 2x-1 upon x-1 is greater than 2 so 2x-1 then upon x-1 अब हम यहाँ पर क्या करेंगे बच्छो बताएगा कोई, कोई भी अगर बताना चाहे तो कोई जबरदस्ती नहीं है इस step में मैं क्या कर सकते हूँ अब चलो कोई भी नहीं बताना चाहता मैं ही बता देती हूँ हमने वेवी कर्व में देखा था कि हम cross multiplication नहीं करते थे बहुत जल्दी से क्योंकि हमें पता नहीं होता था कि x की value exactly है क्या x पे अगर कोई minus की value आजाएगी तो inequality का sign change हो जाएगा हाला कि अब तो कोई फर्क नहीं पड़ता sign change होने से फिर भी risk क्यों लेना 2 को क्यों छोटा करना जरूरत नहीं है मतलब 2 को बढ़ा क्यों करना अगर मैं इसका LCM लेती हूँ तो कितना होगा मेरा 2x minus 1 minus of 2x plus 2 upon x minus 1 ठीक है यह मेरा हो जाएगा greater than 0 अभी 2x 2x अगर गया तो मेरे पास क्या बचा minus 1 plus 2 upon x minus 1 minus 1 plus 2 मेरा already क्या हो जाएगा जो है 1 upon x minus 1 is greater than 0 so मेरा x क्या हो जाएगा greater than 1 हो जाएगा चीक है x should be your greater than 1 अगर x मेरा greater than 1 होगा अगर मैं 1 को इधर लेकर के जाओगी तो 1 होता है तो मैं क्या करूंगी जो है कुछ नहीं करना है मुझे मुझे case 2 देखना है अभी यहाँ पर तो मेरे को पता चल गया case 2 अगर मैं देखना हूँ बगल में कर देखने हूँ case 2 तो case 2 में क्या होगा और 2x माइनस 1 अपन कितना हो जाएगा मेरा x माइनस 1 यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस 2 एक बर प्लस 2 ले लिए अभी माइनस 2 अगर मैं माइनस 2 ले रहे हूँ तो sign of inequality मेरा क्या हो जाएगा बच्छ चेंज हो जाएगा जब यह चेंज होगा तो 2x माइनस 1 अपन यहाँ पर x माइनस 1 हो जाएगा यह इदर आएगा तो मेरा प्लस 2 is less than equal to not equal to less than 0 so 2x यह हो जाएगा माइनस 1 प्लस 2x यह हो जाएगा माइनस 2 अपन x माइनस 1 LCM ले लिया है मैंने यहाँ पर अब जिन बच्चे को simplification में doubt है तो वो करके देखे कुछ से उनको समझ आ जाएगा तो again यहाँ पर मेरा क्या हो जाएगा तो 2x 2x तो cancel हो नहीं रहा है तो बचेगा क्या मेरे पास 4x बचेगा माइनस 3 बच जाएगा 2 और 1 और यहाँ पर क्या हो जाएगा मेला x माइनस 1 is less than 0 ठीक है अब इनका अगर मैं number line पर plot करती हूँ तो यहाँ से मुझे कितना मिल जाएगा x मिलेगा मुझे 3 upon 4 और 1 2 मिलेगा so मैंने अगर यहाँ पर जो है number line बनाया तो मेरे को कितना मिलेगा 3 upon 4 और 1 so यह हो जाएगा 3 upon 4 और यह हो जाएगा 1 सबकी degree जो है 1 है यानि कि उनके जो exponents है तो plus, minus, plus मैं अराम से ऐसा लिख सकती हूँ चीक है और equal to का sign है तो मेरा क्या आता था hollow circle आता था तो यह भी मेरा hollow होगा यह भी मेरा hollow होगा वो उतनी जवरत भी नहीं है जिस्ट आपको समझाने के लिए मैंने बोला अभी मुझे यहाँ पर क्या करना है और देखना है कि union होगा या intersection होगा है तो यहाँ पर मेरी 3 upon 4 की जो arrow बनेगी वो किस तरफ बनेगी बच्चो इधर को बनेगी और 1 की भी किदर बनेगी मेरी इधर को बनेगी मैंने sign देख करके जो है यह decide किया है जब मेरी यह भी यहाँ को बनेगी यह भी यहाँ को बनोंगी ओपन ड्राकेट एंड यूनियन में में क्या ले लोगी 1, infinity माइनस की तो मुझे ज़रत है नहीं तो 1, infinity यह इसका आंसर हो जाएगा आपको क्या होगा वेसे चार तरह का option दिया होगा ऐसे ही union, intersection, union, intersection वहाँ से आप चूज भी कर सकते हो मैंने नहीं दिया option यहाँ पर आपको मैंने सोचा बिन option की आदट दावते exam में तो वहसे भी option मिली जाएगे ठीक, तो इस question में और कुछ था नहीं खास और यह modulus function के बारे में भी मुझे लगा कि इतने questions important थे तो मैंने आपको बता दिया अब बाग की जो भी आएंगे तो basically इस से मिलते जुलते ही आएंगे या फिर दो modulus है तो भी आप solve कर लोगे अब है ना और अगर दो equation है कोई और modulus plus modulus होगा तो इसको एक इत करके solve कर लेना करोगे practice के लिए मैंने homework में question डाले है तो आपको clear हो जाएगा modulus के बाद अभी हम आते हैं जो हम कर रहे थे क्या कर रहे थे जो है logarithm, logarithm से अभी पीछा नहीं चुटा है और इतनी जल्दी से पीछा चुटाना is not good क्योंकि ये बहुत important section होता है आपका, चलो इसको ज़रा solve करके हम लोग देखें अगर तो ये क्या है मेरा x log का base में x है और x plus 3 का ये power में 2 है is equals to 16, अब मेरे को एक property पता है, क्या पता है मैं लिख देती हूँ आपके लिए, शायद आप लोग बूल गए होंगे a के power में अगर log base में a और n होता है तो equals to मेरा क्या होता है ये सीधे सीधे से n हो जाता है ठीक है, ये हो जाता है और ये देख लो base में a है तो उसके according मैं यहाँ पर अगर solve करू तो ये जो x plus 3 square है ना उसी को लेकर solve करना है मुझे, so x plus 3 the whole square is equals to 16 क्योंकि ये मेरे से number of solutions मांग रहा है, ठीक है अब number of solutions मांग रहा है तो जाहिर सी बात है कि आपको कोई equation बनाना पड़ेगा आपको से critical point निकालने पड़ेंगे critical point बोले तो उसके दो answer आएंगे, या तो positive negative तो वो ही मेरे number of solutions होंगे क्या मिलेगा कितने मिलेंगे, therefore x is equal to मुझे मिल जाएगा, क्या मिलेगा minus 7,1 मिलेगा एक और मुझे क्या restriction याद है जो मेरा domain होता था यानि कि जो value होती थी मेरी वो x greater than 0 और x not equal to 1 ये मेरे restriction मुझे याद है x greater than 0 होना जाए ये less than 0 है तो ये anyways मेरा cancel होगा और 1, 1 तो ले नहीं नहीं है अपने को तो मेरा ये भी जो है cancel हो जाएगा दोनों cancel हो गए मतलब इनका critical point, मतलब इनका answer क्या होगा number of solutions, nil हो जाएंगे समझे, 2 आए हैं अपने पास और दोनों हम लोग ले नहीं सकते हैं तो answer होगी अब nil so अभी next question yes, next question में बढ़ते हैं आगे ये second question देख लेते हैं easy है ये भी log 2x plus log 2 base में x is equals to 10 upon 3 अच्छा, उसके equal to में इस तरह भी same to same आपका y के लिए applicable है, तो हम एक को भी अगर x को लेके solve कर रहे हैं तो y को automatically आ जाएगा होगी and x is not equal to y है तो x plus y कितना होगा, ये हम से पूछ रहा है उस case में हम क्या करेंगे इसके लिए log x base में 2 is equals to t मैं यही करती है हूँ कुछ एक variable मैं suppose कर लेती है तो वो कर लिया मैंने, अभी मैं और क्या कर लूँगी जो है log x 2 is equals to 1 upon t ये दोनों को मैंने कुछ ना कुछ suppose कर लिया ये तो एक दूसरे के reciprocal ही तो है तो मैंने reciprocal कर लिया अब मैं क्या करूंगी equation बनाओगी t plus 1 upon t is equals to 10 upon 3 अगर मैं ऐसे करती हूँ तो मुझे बस algebra solve करना है यहाँ पर ये हो जाएगा 3t square plus 3 is equals to 10t अठाम से हो जाएगा अगर ऐसे लिख दूँगी तो then 10 को अगर इधर लाँगी तो क्या हो जाएगा 3t square minus 10t plus 3 equals to 0 ये मेरा हो गया चिक है उसके बाद यहाँ पर line खीशतो और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं हम लोग ये आगया पूरा factorize करने पर so 3t square minus 90 plus t plus 3 is equals to 0 अब factorize करना असान हो जाएगा so 3t minus 1 यहाँ से क्या ले लूँगी मैं t minus 3 is equals to 0 t मेरे को कितना मिल गया बच्चे लोग 3,1 upon 3 तो therefore मैं क्या लिख सकती हूँ मेरा log x और base में जो 2 था उसको मैंने ले ले लेना है 3, ये मेरा क्या हो जाएगा अपने को पता है कि ये x और y coordinate axis में जब point लिखते हैं तो क्या हो जाता है मेरा x और y तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकती हूँ x की जगा पर log 2 y is equals to 1 upon 3 छीक है अगर हम y वाले को लेकर solve करेंगी तो उसका भी इसी तरीके से value निकलेगा तो better है मैं यहाँ पर एक को x ले लू और दूसरे को y ले लू क्योंकि ये मेरा maths की rule के according में सही बैठता है अगर ऐसी मैं कर लेती हूँ तो मुझे 2 answers already मिल गए है 3 और 1 upon 3 अच्छा इसको सही तरीके से लिखूँ तो x कितना हो जाएगा 2 तो इधर चला जाएगा इसी तरह से ये भी 2 इधर चला जाएगा log है ना तो x is equals to 2 3 यानि कि ये कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा और इधर में मुझे कितना मिल जाएगा जो है y is equals to 2 to the power 1 upon 3 तो ये भी मेरा बहुत आसानी से solve हो गया मेरे को 2 values जो है मेरे गया और इसने मेरे से पूछा भी था कि x plus y कितना होगा लेकिन अभी 8 और 2 upon 1 2 के power में 1 upon 3 ठीक है तो ये तो अगर नहीं दिख रहा है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा none of this नहीं दिखने का भी option इनों ने हमें पहले ही बे दिया था next question देखते हैं ये बहुत easy सा question है आपका fx देखके डरना नहीं है is equals to 3 upon 4 minus x square plus log base में 10 है और ये कितना है x cube minus x ठीक है तो हमें basically क्या करना है domain मतलब again अपने को points चाहिए तो इसको ले करके आपको solve करना पड़ेगा 4 minus x square x cube minus x को ले कर solve करना पड़ेगा दोनों को ले कर अगर आप solve करोगे तो मेरा ये कितना हो जाएगा 4 minus x square is not equal to 0 ये तो 0 हो नहीं सकता है इसी को 0 कर दूँगी तो denominator 0 हो जाएगा undefined हो जाएगा ये कितना होगा 4 minus x square x is not equal to मेरा हो जाएगा plus minus 2 ये not equal to और plus minus 2 एक ही यह सा लग रहा है plus minus 2 अच्छा अगर d2 लूँँ है तो उस वाले equation को उठाओ यहां से जो log वाला था आपका so x cube minus x अगर मैं ले कि solve करोगी तो ये कितना होगा भाही मेरा ये तो हो जाएगा x x square minus 1 अच्छा ये मेरा क्या होगा जो है greater than 0 तो ये greater than 0 होगा less than 0 तो होगा नहीं ठीक है तो फिर से line किश के आगे बढ़ते हैं x x square minus 1 तो ये कितना हो जाएगा मेरा x तो ऐसे ही रहेगा x minus 1 और x plus 1 ये मेरा क्या हो जाएगा greater than 0 ठीक है ये greater than 0 होगा मतलब critical points मेरे को again क्या मिलेंगे यहां से एक तो 0 मिलेगा यहां से क्या मिलेगा 1 मिलेगा यहां से क्या मिलेगा minus 1 मिलेगा तो अगर मैं एक number line plot करूँ आप लोगों के लिए तो क्या मिलेगा यहां के minus 1 0 और 1 तो सब की क्या है यह वाला region मेरा plus का हो गया और यह वाला मेरा plus का हो गया यह infinity यह minus infinity तो मैं answer में क्या लिख सकती हूँ चारों में से मेरे को एक choose करना है तो मैं क्या लिखूंगी x belongs to सबसे पहले तो मेरा minus 1 0 हो जाएगा फिर union में मैं क्या ले लूँगी जो है अपना लूँगी क्यों बोले तो देखो पहले से भी तो अपने को 2 मिला है ना plus 2 minus 2 दोनों मिला है तो minus 2 तो अगर मैं लूँगी तो यह मेरा कितना इस तरफ भागेगा infinity minus में है तो उसको लेने के ज़रुरत नहीं है आपको plus 2 वाले को देखो तो मैं 2 ले लूँगी भले मैंने number land पे represent नहीं किया बट इसको suppose तो करना है मझे तो 1 और 2 ले लिया मैंने और एक क्या हो जाएगा देन आपका union में 2 to infinity होगा तो यह मेरा जादा better नहीं होगा ऐसा करना यह जादा better होगा मतलब आपका जो D option है वो option यहाँ पे जादा सही लग रहा है और बाती options उतने सही नहीं लग रहे है आप लोगों को भी शायद यही सही लग रहा होगा जो सही है ठीक है कोई कुछ नहीं कहा रहा है मतलब सबको all clear है अभी मैं आते बढ़ा है ठीक है कोई बात नहीं आप कि बोलो, बोलो, इसको देखो, इसको देखके तो कुछ बोला ही नहीं जा रहा है, मतलब बोलती बंदी हो गई है, इसके आगे भी कुछ नहीं है, तो बेसिकली एक क्वेशन आपको दिख रहा है, ये लॉग आपका जो है ना, ये 3 अपॉन 2 है, मैं थोड़ा पैन से लिख द टर्म शुरू होता है, 1 अपॉन 3 रूट 2 और ये रूट में 4 माइनस, ये तो एक ही जैसे है, ये आपके सारे के सारे एक जैसे हैं, इंफिनिटी तक जा रहे हैं, तो वो इंफिनिटी तक एक जैसे ही रहेंगे, तो उनको मैं एक वेरियेबल अगर t दे रहती हूं, तो कु एक दम ऐसा नहीं था, बट इसी से मिलता जुलता था, ये आपका IIT JE का 2012 का question है, और बहुत important भी था, मैंने सुचा करा देती हूं, कुछ नहीं है इदर, करके देखते हैं अराम से, इसको t ले लिया आपने, एक एक करके solve करेंगे, अभी 6 प्लस log, बेस में 3 अपॉन 2 को ऐस 3 root 2, और क्या ले लूँगी मैं, अंडर root में 4 minus T, ठीक है, इसको भी मैंने T ही suppose कर लिया है, ठीक, एक मिनट रुख जाए, जिस T के नेचे लिख लिया है, शायद आपको doubt रहाएगा, इसको मैं क्या ले लूँगी, 4 minus T, क्योंकि मैंने इसको तो T suppose कर लिया न, तो 4 minus के बाद मैं इस पूरे को जो है T ले लूँगी, अब आप बोलोगे कि मैम आपने T मान लिया, तो 4 को क्यों रखा है root में, तो बेटा, root में मैं only T तो नहीं रख सकती, root मैं only T को रखके आप क solve करोगे, इसलिए मैंने 4 minus के बाद वाले सब को T suppose कर लिया है, तो इस तरीके से मैं लिखूंगी तो मेरा गलत नहीं होगा, ठीक है, अब भी मैं क्या करूंगी, square हटाना है मुझे, तो square करूंगी अगर दोनों साइड यानि कि squaring both sides अगर मैं करती हूँ, तो ये कितना होगा 3, 3 is a 9, और root 2, root 2 आपका 2 हो जाएगा, 9, 2 जा कितना हो जाएगा, 18T square is equals to, ये मेरा हो जाएगा, 4 minus T, बढ़ा असान हो जाएगा, solve करना, so 18T square plus T minus 4 is equals to 0, ऐसे अगर मैं करते हूँ, तो ये मेरा हो जाएगा, 18T square plus 90 minus 80 minus 4 is equals to 0, so 90, and ये क्या हो जाएगा, मेरा 2T plus 1 minus, ये 4 ले लूँगी मैं यहाँ से, तो कितना हो जाएगा, 2T plus 1 is equals to 0, I hope calculation में कहीं मैं कुछ गलत नहीं कर रहे हूँ, so ये हो जाएगा, 2T plus 1, and ये हो जाएगा मेरा, 90 minus 4 is equals to 0, ऐसे हो जाएगा, तो यहाँ से मेरे को क्या निकल के आ रहा है, जो है, T is equals to, 1, इदर जाएगा, मतलब minus 1 upon 2, और एक मेरे को क्या निकल के आ रहा है, ये भी इदर जाएगा, तो 4 upon 9, ठीक है, ये मेरे को में गया है, तो बच्चो, minus 1 upon 2 वाली value को मैं ignore करूँगी, चीक है, minus वाली value मुझे नहीं लेनी है, मुझे plus वाली, यानि की 4 upon 9 वाली value चाहिए, तो इसको आप ignore करके चलो, और plus वाले को ले करके चलो, ठीक है, इस वाला done, तो अभी मेरे पास एक और पार्ट बचा है, इसका 6 plus log 3 upon 2, उसको मैं कैसे solve करूँगी, अगर यहाँ पे मैं उसको देखते हूँ, 6 plus log 3 upon 2, 4 upon 9, कैसे 4 upon 9 मैंने लिया है, क्योंकि आपका यहाँ पे t था ना, पूरा, इसको भी मैंने t माना था ना, तब ही तो t is equal to ले करके मैं कर रही थी, तो जब यह पूरा t था मेरे पास, तो इसके product में t की value तो डालनी पड़ेगी, तो t की plus वाली value मैंने डाली, minus वाली मुझे नहीं चाहिए, plus वाली जब मैंने डाली है, तो log minus value नहीं लेते हैं, इसलिए minus नहीं लिया है मैंने, plus वाला लिया है, तो 6 plus log 3 upon 2, अब 4 upon 9 को अगर मैं तोड़ू, यानि की, इसको लिखूँ अलग से तो कैसा हो जाएगा मेरा, 2 का square upon 3 का square, लेकिन आप देख रहे हो, log 3 upon 2 है, और 2 upon 3 है, तो इसको मेरे को क्या करना है, रेसिप्रोकल करके लिखना है, तो जब रेसिप्रोकल करके मैं लिखूंगी, तो यह मेरा कितना हो जाएगा, 6 plus log 3 upon 2, यह मेरा कितना हो जाएगा, 3 upon 2, minus 2, दोनों का power 2 common, minus में चला जाएगा आपका, minus वाली को जब इदर उतारोगे, तो कितना होगा, आपका, 6 minus 2 हो जाएगा, और यह वाला log 3 upon 2, और यह 3, 2 तो 1 हो जाएगा, तो यह मेरा कितना है, 6 minus 2 जो है, 4 आएगा, देख लो, IIT लेवल का question ऐसा होता है, मगर बहुत आसान है, अगर आपको कहीं कुछ समझ नहीं आया है, तो मेरे को लग रहा है, यह 3 वाला पार्ट नह अची बात है, हमने basically किया, क्या है, इसको अलग कर दिया है, और root वाले सबको अलग कर दिया है, root में भी दो अलग-अलग parts है, root से पहले जो start हो रहा है, उसको भी t ले लिया मैंने, और root के बाद जो start हो रहा है, 4 minus, उस सबको भी t, 4 minus t, अब 4 को minus हमें रखना ज़रूरी है, 4 minus, खाली t लेकि solve यहाँ पे नहीं कर पाओगे, आप t को root से निकालोगे, तो क्या करोगे, कुछ आएगा क्या t की जगापे, तो इसलिए number होना भी साथ में जरूरी है equation बनाने के लिए, तो ये एक मैंने solve करके आपको दिखा दिया है, बाकी तो algebra था इधर, ठीक है, एक औ और question मैंने आपको homework में दिया है, वो भी बहुत important है, उसको try कर लेना आप लो, और एक question आपका बच गया है शायर, एक ही question बच रहा है बच्चो, इसको फटा-फट से कर लेते हैं, दो minute लगेगा, फिर आपकी next class भी है न, तो ये मेरा क्या बोल रहा है, ये भी आपका J advance का question हो, 3x is equals to 4 के power में x minus 1 है, तो मेरे को x क्या मिलेगा, इसको मैं कैसे solve करूंगी न, log लोंगी, क्योंकि देखो, answer analyze करो, जहां पे कुछ समझ नहीं आता है, वहां पे देखो answer क्या दिया है, answer में सब जगा पे log है, मतलब मुझे log यहां पे introduce करना है, यानि कि log से product, multiply करके चलना पड़ेगा, कौन सा log, यहां पे log 2 है और 3 है, right, मगर log 2 दो-दो जगा है, मैं log 2 लेके चलती हूँ, तो जादा मेरे को फाइदा होगा, हर जगा log 2 दिख रहा है मुझे, so अगर मैं log 2 से product करूं, तो 3 की power x हो जाएगी, ठीक है, is equals to again log 2 और 4 की power यहां पे क्या है, x minus 1 है, इस को अगर मैं solve करते हूँ, तो मेरे को क्या मिलेगा, x मेरा यह जो है, यह बाहर निकल करके आ जाएगा, उसी करीके से यह वाला भी मेरा बाहर निकल करके आ जाएगा, तो x and then क्या बचा मेरे पास भई, log के base में 2, 3 is equals to इधर क्या बचा, x minus 1 और क्या बचा, log के base में 2 और 4 ब तो यह x मिल जाएगा, log, base में 2, 3 is equals to, 2, 2 is up 4 होता है न, यह देखो बच्चे लोग, यहाँ पे 4 है, तो मैं इसको 2 का square लिख दूँगी, log 2, log 2, 1 हो जाएगा, और वो जो square है, वो इधर आ जाएगा, x minus 1 के साथ, अगर वैसे में करूँगी, तो मेरे को कितना मिलेगा, x minus 1 और यह 2 साथ में हो जाएगा, यहाँ पे मैं क्या लोंगी, then, log 2, 3, base में 2 आ जाएगा, which is equals to x, इधर जाएगा, तो क्या बन जाएगा, मेरा, 1 minus 1 upon x, ठीक है, यह अगर हो जाएगा, तो मैं क्या करूँगी, then, इसको, 1 upon x is equals to 1 minus, log 3, base में 2, और फिर, यह तो मेरे पास 2 रहे जाएगा, ठीक है, मैंने किया, क्या है, 1 upon x को इधर में लेकर आई, तो 1 minus यह वाला यहाँ पर आ गया, मैंने बस change कर दिया उसको, अगर change करके में करूँगी, तो मेरे को x कितना मिलेगा, x इसका यह हो जाएगा, तो 2 चला जाएगा, 2 उपर चला जाएगा, minus में, 1, 1, यानि कि यहाँ पर हो जाएगा, 2 minus log, base में 2 और यह 3, यह इसका आपका answer आ जाएगा, ठीक है, तो यह answer कहें पर match कर रहा है, 2 upon 2 minus log, base में 2 और 3, यह match कर रहा है, बड़, यह question एक बहुत ही special question है, इसके बाद भी answer निकाल सकते हो, इसमें पता है आपको, क्योंकि log 2 तो लगभग सभी में है, log 2 तो है, तो बाकी option भी तो हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, करके देखना पड़ेगा एक बार हमको, तो अगर मैं इसको further solve करन तो x is equals to 2 upon 2 minus log 3, बेस में 2, यानि कि मैं इसको और कैसे कर सकते हूँ, 2 log, बेस में 2 और 3 upon मेरा क्या हो गया जो है, 2 log, यहां 2 और बेस में 3 हो गया, minus 1, ठीक है, आप क्या करोगे, 2 से divide कर दोगे अगर, क्या, अच्छा 2 से divide मत ही करो आप लोग, ठीक है, तो यह मेरा कैसे आया, फिर बताओ, इसको मैं उपर ले करके चली गए, denominator से उपर अगर मैं ले करके चली जाती हूँ, तो log तो वहां भी हो गया है, और यहां पर अगर मैंने 2 को common निकाल लिया तो मेरे पस, 2 log change हो गया यहां पर, 2 उपर चला गया, base में 3 आ गया और minus 1 हो गया हूँ, यह वाला step आपको अगर confusing लग रहा होगा, तो यह हमने एक property पढ़ा था, property पे ही यह based है, ठीक है, तो इसमें confuse मत होना जादा, मैं आपको और confuse करना भी नहीं चाहती यह भी आपका शायद एक option है, 2 log base में 2 और यहाँ पे 3 upon 2 log base में 3, 2 minus 1, यह है, तो यह भी मेरा correct हो गया, उसको जब मैंने further solve किया, तो यह भी correct हो गया मेरा, अब क्या यह correct होगा, A, B हो गया, अब तो C में ही आदमी जाएगा ना, तो C वाला मेरा correct होगा कि नहीं, वो भी मै check कर सकती हूँ, C वाले के लिए, यहाँ पे मैं क्या करूंगी, आपका जो है, एक property आपने पढ़ा था, क्या property पढ़ा था, मैं आपको बता दूँ, आपको याद होगा नहीं वैसे, property था, log base में A, X, N is equal to 1 upon alpha, यह X नहीं होगा, यह alpha होगा आपका, alpha, so 1 upon alpha सामने उतर करके आ जाएगा, और log base में A और N, यह property था, इसके according, अगर इसको आप 2 से divide करोगे, तो 2 upon 2 तो 1 हो जाएगा आपका, ठीक है, X is equal to आपका यह क्या हो जाएगा, 1 upon, then, यह अगर 1 upon alpha को मैं बहार उतारूंगी, मतलब, इसके power में 2 है मेरे पास, तो यह मेरा कैसे हो जाएगा, 1 minus 1 upon 2, log, base में 2 and 3, ऐसे मैं इसको करके लिख सकती हूँ, यह वाला step, देखो, आपको इन सबसे कोई मतलब नहीं है न, सुनलो मेरी बात, अगर आपको इस सब नहीं करना है, तो मत करो, कोई जवरदस्ती नहीं है, कि आपको 3-4 answers निकालना है, मैंने जिस्ट बताया है, कि आपका एक answer के बार और 2 answer भी explore हो रहा है, यहाँ पे, आपको नहीं करना है, मत करो, एक answer मिल गया न, एक answer पर रूख हो गया, यह एक अलबेला question है, मतलब खुद में अजूबा है, D वाला आपका नहीं होगा सही, वो मैं यहीं पर बता देती हूँ, उसको करने की भी ज़रत नहीं है, तीन options से आपके explore हो रहे हैं, तो यह confusing लग रहा है, तो छोड़ देना, यहाँ तक कर लेने से भी आपका का आपकी होगा, बस आपका यहाँ पर logarithm का question खतम हो गया, और homework मैंने आपको दिया है, यह कुछ चार question ही, easy easy वाले हैं, आप इसको ज़रूर ट्राई करना, इन सब question को important है, conclusion हमारा आज का क्या है, हमने modulus function और inequalities पढ़ा और समझा भी उसको logarithm property अपलाई करके हमने problem जो है, तो basically यह तीनों चीज़े हमने आज कर ली है, और बच्चो, thank you for the session, और आपका time 5 minutes extra ले लिया मैंने, but questions complete करवा दिये हैं, okay, okay everyone, bye-bye, take care, आपका next class होगा, आप लोग जाओ, bye, bye everyone, bye-bye